हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका study rule में। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे आपके बोर्ड के एग्जाम का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका। संरेख बिंदु से एक क्वेश्चन फिक्स है आपका, आना ही आना है, ठीक है। तो ये देखिए, इसमें कहता क्या है कि यदि इसमें दे दिया जाता है कि तीन बिंदु दिए हों, या तो आप कह देगा कि सिद्ध कीजिए कि ये तीनों बिंदु क्या है, संरेख हैं, या फिर सिद्ध करने के लिए दे दिया है आपका, जैसे कि two x plus y plus three equal to zero होगा, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले एक चीज जानेंगे हम लोग कि संरेख होता क्या है, ठीक है। देखिए, सबसे पहले ये भी चीज देख लीजिए कि तीन बिंदु आपका दिया है, जैसे ये मान लीजिए तीन बिंदु, कोई भी तीन बिंदु दे दिया जाए तो उससे किस चीज का निर्माण होगा आपका, ठीक है, किस चीज का, त्रिभुज का ही निर्माण होगा। जैसे दे दिया तीन बिंदु आपका, ये है आपका मान लेते हैं एक्स वाई है, ये आपका मान लीजिए माइनस फाइव और सेवन है, और तीसरा क्या है आपका माइनस चार और पाँच है, ठीक है। ये आपके तीन बिंदु दे दिए। तो देखिए, ये कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि ये क्या है, संग, मतलब ये इसमें यहाँ पे तो दे दिया है कि संरेख है, तो सिद्ध कीजिए कि ये बराबर ये। कभी कभी क्वेश्चन में ये पूछ लेता है कि सिद्ध कीजिए कि ये तीनों बिंदु क्या है, संरेख हैं। तो आप अपने हिसाब से लगाइए कि संरेख होता क्या है सबसे पहले। तो वो संरेख उसे कहा जाता है जब तीनों बिंदु किसी एक ही रेखा पर स्थित हों। देखिए, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमने एक रेखा खींच दिया, ठीक है, यहाँ पे एक लाइन है, यदि तीनों बिंदु आपके एक ही रेखा पर स्थित होगा तो, तो उसे क्या कहेंगे, sanrekh bindu, ठीक है। और यहाँ पर आप अनुमान लगाइए कि यदि त्रिभुज के तीनों बिंदु किसी एक ही रेखा पर स्थित होगा तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा, क्षेत्रफल क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि तीनों बिंदु जब एक ही, एक ही रेखा पर हो जाएंगे तो उसका क्षेत्रफल जब कोई उसकी जगह मतलब घेरेगा तभी तो क्षेत्रफल माना जाता है कि उसका क्षेत्रफल इतना होगा। तो जब जगह ही नहीं घेरेगा तो यहाँ पे क्या होगा, उसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाता है। तो हम ये इसके लिए एक फार्मूला होता है निर्देशांक ज्यामिति का कि त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला निकालने के लिए यदि हम उसको जीरो बराबर ले लेंगे तो वहां से ये हम लोग सिद्ध कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन लगाते हैं आगे। देखिए, तो इसका यहाँ पे देखिए तीन बिंदु आपके दे दिए हैं, जैसे क्या है आपका एक्स वाई है आपका एक, एक क्या है माइनस पाँच और सात, और तीसरा बिंदु क्या है आपका माइनस चार और पाँच। तीन बिंदु दे दिए हैं। इसमें गलती क्या होती है कि यहाँ पे यक्स वाई मानने पे ही गड़बड़ हो जाता है सभी लोगों का, ठीक है। तो देखिए, आपको ध्यान पूर्वक करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसे पहला वाला दे दिया है आपका एक्स वाई, तो इस वाले को क्या लेंगे, एक्स वन और वाई वन, ठीक है। जो पहला वाला बिंदु बिंदु का जो पॉइंट होता है ये एक्स एक्सिस को दिखाता है और दूसरा वाला वाई एक्सिस को दिखाता है, ठीक है। ये नहीं कहेंगे कि ये आपका एक्स वन है तो ये एक्स टू हो जाएगा, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो पहला होता है आपका एक्स वन और दूसरा क्या होता है वाई वन। इसको मान लेते हैं कितना, एक्स टू, और इसको मान लेते हैं वाई टू, ठीक है। और इसको मान लीजिए आप एक्स थ्री और वाई थ्री, ठीक है, हो गया। अब यहाँ पे ये नहीं आप करेंगे कि मान लीजिए हमने इसको ही मान लिया है एक्स वन वाई वन, आप इसको भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन में कुछ भी हो सकता है, आप मतलब दूसरे को भी मान सकते हैं एक्स वन वाई वन और Y two X two Y two. ठीक है, तो आते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए इसका फार्मूला क्या होता है आपका, देखिए त्रिभुज का फार्मूला हमने लिख दिया है यही एक बटा दो X one Y two minus Y three. देखिए देखने में तो बहुत लंबा लग रहा है कि ये फार्मूला याद नहीं हो पाएगा, लेकिन कुछ नहीं है, बस आप ध्यान से देखिए। ये आपका बस एक सर्किल टाइप, जैसे मान लीजिए यहाँ पे देखिए एक्स वन है, यहाँ पे क्या है एक्स टू है, यहाँ पे क्या है एक्स थ्री है, तीन चीजें हैं, दिमाग में बैठा लीजिए। और फिर क्या है यहाँ पे देखिए Y two minus Y three, Y three minus Y one, Y one minus Y two. ये देखिए सीरियल वाइज है, Y one Y two Y three. आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ठीक है, ये त्रिभुज का फार्मूला होता है। ये यही पे कभी कभी कह देता है कि जैसे तीन बिंदु दे देगा तो कह देगा कि त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालिए, तो हम लोग क्या करेंगे, इस फार्मूले से उस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि संरेख की बात है कि दे दिया है कि तीनों बिंदु क्या है संरेख हैं, तो उसका क्षेत्रफल कितना ले लिया जाएगा, जीरो ले लिया जाएगा। कितना ले लिया जाएगा, जीरो। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जीरो मान के लगाएंगे। ठीक है, इक्वल टू जीरो ले लिया। अब देखिए क्वेश्चन हल करते हैं कि एक बटा दो, अब देखिए एक्स वन हमने क्या लिया था, एक्स वन आपका कितना है एक्स, तो यहाँ पे लिख लेंगे एक्स। फिर क्या है Y two minus Y three, अब वाई टू का ध्यान दीजिए कितना है सेवन है, तो सेवन लिख लेंगे, माइनस वाई थ्री क्या है आपका, वाई थ्री देखिए पाँच है, तो यहाँ पे लिख लेंगे पाँच। ठीक है, सीरियल वाइज आप करिए, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस में प्लस लिखेंगे एक्स टू, एक्स टू की वैल्यू देखिए एक्स टू कितना है माइनस पाँच है, तो यहाँ पे आप ब्रैकेट में लिख लीजिए माइनस पाँच। ठीक है, फिर क्या है Y three minus Y one, अब Y three minus Y one, Y three देखेंगे क्या है, वाई थ्री कितना है आपका पाँच माइनस वाई वन कितना है आपका, Y three minus Y one, Y one कितना है वाई, तो यहाँ पे लिख लेंगे वाई। ठीक है, अब आते हैं क्या है आपका X three plus X three कितना है आपका, देखिए एक्स थ्री कितना है माइनस चार, तो इसको भी आप ब्रैकेट में लिख लीजिए क्योंकि माइनस है इसके साथ, इसलिए ब्रैकेट में लिख के चलते हैं। तो ये हो गया माइनस चार। अब क्या है Y one minus Y two, अब देखिए वाई वन की वैल्यू कितना है, वाई वन की वैल्यू वाई है, तो लिख लेंगे वाई माइनस वाई टू कितना है आपका सेवन है, तो सेवन लिख लेंगे यहाँ पे सेवन इक्वल टू कितना आपका जीरो। इतना हो गया, हमने पूरा रख दिया है उसका वैल्यू। ठीक है, X one Y one X two Y two का। अब देखिए अब हल करते हैं। अब देखिए यहाँ पे कितना है एक बटा दो, ठीक है एक बटा दो आपका एक्स है। देखिए सात में से पाँच जाएगा आपका कितना बचेगा, तो इंटू दो। यहाँ पे कुछ नहीं होने का मतलब क्या होता है, गुणा होता है। ठीक है, तो एक्स गुणे दो लिख दिया, सात में से पाँच जाएगा दो। ये अब यहाँ पे देखिए माइनस का चिन्ह है, ठीक है, तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इस माइनस पाँच का इसके अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो देखिए माइनस पाँच का और यहाँ पे क्या है प्लस पाँच है, तो कितना हो जाएगा पाँच पाँच पच्चीस हो जाएगा, लेकिन चिन्ह किसका लगेगा माइनस का, तो माइनस पच्चीस हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे भी माइनस, माइनस माइनस का गुणा होता है तो क्या हो जाता है प्लस हो जाता है आपका, ये हो जाएगा आपका कितना पाँच वाई हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक हमने हल कर दिया। अब देखिए अगला क्या है, अब यहाँ पे नंबर आता है माइनस चार का। अब इसका भी दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे देखिए माइनस चार और यहाँ पे वाई है प्लस में है तो ये हो जाएगा माइनस चार वाई, यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा आपका प्लस चार सते अट्ठाईस। अब यहाँ पे बड़े वाले ब्रैकेट को बंद कर लेंगे, यहाँ पे भी देखिए बड़े वाले ब्रैकेट को बंद कर लेंगे, इक्वल टू कितना है आपका जीरो हो गया इतना आपका। अब देखिए अब आगे करते हैं हम लोग एक बटा दो, देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे कितना है आपका टू एक्स है, ठीक है, और यहाँ पे कोई एक्स की वैल्यू दिया है नहीं दिया है तो यहाँ पे लिख लेंगे बस टू एक्स, ठीक है, एक्स इंटू मल्टीप्लाई टू था तो इसको टू एक्स लिख लीजिए। अब देखिए यहाँ पे देखिए माइनस पच्चीस है और यहाँ पे कितना है अट्ठाईस है, तो अट्ठाईस में से पच्चीस को क्या कर देंगे माइनस कर देंगे, लेकिन सबसे पहले एक्स को लिखे हैं तो उसके बाद वाई को लिखेंगे, ठीक है, तब फिर बाद में अंक वाले को लिखते हैं। तो देखिए पाँच वाई में से चार वाई चला जाएगा, कितना बचेगा आपका एक वाई बचेगा, तो यहाँ पे लिख लेंगे एक वाई। और अट्ठाईस में से पच्चीस जाएगा आपका कितना बचेगा तीन बचेगा, वो भी प्लस के साथ, क्योंकि ये बड़े वाले का चिन्ह क्या है प्लस है, तो यहाँ पे लिखेंगे प्लस तीन, ठीक है, इतना समझ में आ गया, बराबर इक्वल टू कितना है आपका जीरो है तो जीरो लिख लेंगे, बस हो गया आपका। देखिए अब यहाँ पे क्या है एक बटे दो है, एक बटा दो को यदि हम लोग राइट हैंड साइड ले जाते हैं तो क्या हो जाएगा आपका दो में जीरो का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका कितना two x plus y plus three equal to दो गुणते जीरो, ठीक है। फिर क्या करेंगे देखिए two x plus y plus three, यदि दो में जीरो का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा जीरो ही आएगा। तो देखिए ये हम लोगों का आ गया कितना two x plus y plus three equal to zero. अब देखेंगे कि सिद्ध क्या करना था हम लोगों को, देखिए सिद्ध भी यही करना था two x plus y plus three equal to zero, और यहाँ पे हमने लास्ट में हल करके ला भी दिया two x plus y plus three equal to zero. तो यही क्या हो जाएगा हम लोगों का इति सिद्धम, ठीक है, यही दिखाना था हम लोगों को। तो ये क्वेश्चन आपका फिक्स है कि चार नंबर का आना ही आना है, ठीक है, या तो ये क्वेश्चन दे दे या फिर को, कोई भी टाइप का क्वेश्चन दे देता है, लेकिन ये संरेख वाले बिंदु से एक क्वेश्चन फिक्स है, तो ये फार्मूले याद करना जरूरी है आपको, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगता है प्लीज कमेंट करके बताइएगा। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।